बुलकृष्ण कनयालाल की जै भागवत भागवान की जै आओ स्रीमत भागवत कजामा दसंसकंद माजये नपेला स्रीक्रष्ण गोविंद सरे मुरारी एनाध नारायन वाशुदेव इह वेपी बाश्वा कृतमेत देव गोविंद दामों सर्माध वेपी विक्रेतु कामा पिलगो पसन्या मूरारी पादार पिसचित वुषि गोविंद दामों सर्माध वेपी गोविंद दामों सर्माध वेपी गुहे गुहे गोवजु कदंबा शर्वे मिलीवा शम्वाप्ययों ओन्यानि नामानि पठंते निद्यम् गोविंद दामों सर्माध वेपी गोविंद दामों सर्माध वेपी सुखंशायान निलये निदेती नामानि विष्णों सर्माध वेपी एनिर्चितं दन्मयताम्रजंदी गोविंद दामों सर्माध वेपी गोविंद दामों सर्माध वेपी जिह वेश दैवं पजस्टंद राणि नामानि पठंश्यमान वहरानि समस्त मक्तार्ति विनास्तानि गोविंद दामों सर्माध वेपी गोविंद दामों सर्माध वेपी सुखा वशाने इदमे वशारं सुखा वशाने इदमे वग्नेयं देहा वशाने इदमे वजाप्यं गोविंद दामों सर्माध वेपी गोविंद दामों सर्माध वेपी पृकुष्न रादा वर्घु कूलेश गोवाल गोवर दननाथ वीष्य जीविंप वश्वा्मृत मेत देव गोविंद दामों सर्माध वेपी गोविंदर दात्मों सर्मादवेग। जिरवेरशबने मधुर प्रियात्मं सत्यम इतंत्वाम पर्मंवदाःग। आवर्ण मेय मधुराक्षरानी गोविंदर दात्मों सर्मादवेग। गोविंदर दात्मों सर्मादवेग। त्वामेवयामे ममदहीजियवे argument समागतेたंड सर्मादवेग। वत्त व्यमेवं मधुराम् सुभकर्च्याई गोविंदर दात्मों सर्मादवेग। गोविंगदामू दर्मादवेव। स्री नात्त वीश्वे च्वर वीश्पमूतै स्री देव की नंदन दैत्यास्त्तौ। जीह वेपी बाष्वा मृतमेत देवं गोविंगदामू दर्मादवे। गोविंगदामू दर्मादवे। गोविपते पंकरी उमकुंद रक्ष्मीपते चेशववाशु देव। जीह वेपी बाष्वा मृतमेत देवं गोविंगदामू दर्मादवे। गोविंगदामू दर्मादवे। गोविंगदामू दर्मादवे। गोविंगदामू दर्मादवे। गोविंगदामू दर्िमादवे। बालकृष्णलालकीदे। श्री गनेशाय नमा, श्री शरस्वत्य नमा, श्री सद गुरुब्यो नमा, ओम नमो भगवते, वाशुदेवाय, भाल कृष्ण लाल की जै, स्कंद दस्मों पुर्वार्द च, मर्याधा पुर्शोतं रामजी निकथा सामडी, अवे पुर्ण पर्शोतं भगवान श्री कृष्ण निकथा सामडों, बागवतनु ताक्पर्य एआ दसम्सकंद छे, परिक्षितने सात दिवस्मा मुक्ति आक्वामावी छे, यज्य करावे तो वधारे दिवसो थाए, अने तेमा यज्यनु फड मुक्ति न थी, शुक देवजी महा ग्णानी छे, तेमने ज्ञानने भक्तिमा एक करी नाख्यों छे, तेजे स्री कृष्ण कथामा तेवो पूर्ण रुपे मनने, तेथी कृष्ण कथामा तेवो पूर्ण स्वरुपे प्रगट थाए छे, बागवत नु फड ए मननी शांती छे, मननी शांती एकले मननी समाप्ती, मुक्ति मनने आपको आनी छे, आत्मा तो सदा मुक्त जिछे, पण मन संकल्प विकल्पना चाडा करे छे, संसार ना विशयोनू तेने आकर्षन रहे छे, तेने ते विशयों मा थिखेंची एक प्रभुमा करवानू छे, प्रभुमा एक मन थे जाए, तो कोई पन जातनो वाधो आवे नहीं, जरा सरखी पन वास्नानो धागो रही जाए, तो जीवने फरी जनमू पड़े, एतले मात्र मन ने मारवानू छे, मन ने मारवानू छे, एतले के तेने परमात्मामा बराबर जोडवानू छे, भागवत नी कथा वैराज्यने वधार नारी छे, स्रिक्रिष्ण प्रेम मालीन करनारी छे, पागल करनारी छे, मन मरे त्यारे जीव पागल बने छे, मननु जरा सरखुपन अस्तित्व आ जेवने फसावनारूचे परिक्षित राजाने शुकदेवजी एक पचेक द्रस्टांतो आपी वासनाना पासमाथी मुक्त करेचे बाग्य साली छी आपडे बदा के परिक्सित राजाने सुकदेवजी महाराज जहें एक पची एक त्रष्टान तो आपी वास्नाना पासमाथी मुक्त करे छे यहें आपण ने पन आवास्नाना पासमाथी मुक्त करे छे वास्नानों शोक्षमा अंस्पन रही गयो होए तो मुक्ती दूर रही जाए अने परिक्षितने बाधवत सप्ताहमा मुक्ती आपवी जी छे रे इतले सुकदेव जी धीरे धीरे तेनी वास्नावनों नास करी तेने सुद्ध अने समर्थ बनावेचे अने एक जनमे पन योगियों जे सिद्ध नथी करता ते सात दिवसमा करूँँछे एवं करूँछे के परिखित ना मनमा कोई विकार के विचार बाधक न बने कृष्ण कथामा तणमे थवाइ तो ज आश्षक्य बने गे संसार छोडवानों नंसी, संसार ने मन माथि काडवानोंचे गर्मा रईने गर्थी अलग रेवानोंचे अक्रिष्ण मा मन तनमय थाय, तोज मननों निरोध थाय, एतले जगतनों विश्मरन अने भगवान पर आसकती संसारनों सबंद छुटे, तोज ब्रह्म सबंद थाय, अने खरो आनन्द आले, अनन्त आनन्द अखंड आनन्द प्राग्त थाय, आ दसम्सकंद एज बागवतनों फड़ छे, तत्व द्रष्टी थी आत्मा अने परमात्मा जीवन इश्वर एक छे, पन उपाधी भेद थी भासे छे, जोडों फुटी जाय, एले गटाकास, महाकास एक थे जाये छे, तेमा नवू एक थवापणू न थी, तेओ एक जहता, उपाधी थी फिन्न बिन्न देखाता हता, हवे ते मटी गया इतले थेयों, वेदा अंतनों शिदांत एवो छे, के अविद्या आवरण युक्त चहितन्य ए जीव छे, अने व्यापक चहितन्य ए परमात्मा छे, अविद्या दूर थाई, आवरण दूर थाईउं, के जीव अने सीव एक बने छे, आ जीव शीव नो भेद केवड उपाधी थी बासे छे, शीव अन्सी औने जीव एनो अन्स एकले के भागेऊ नथी, कारण के जीव अन्स थैशक्तो नथी, जो अन्स अन्सीने भाग कही, अन्सी मा थी अन्स जुदो पड़ेओ, एम कहिये तो अन्सीना स्वरुप मा भंग थसे, इश्वर एवा नथी के जेना बे टुकडा थाए इश्वर तो एक जछे व्यापक चैतन्य छे अत्र तत्र सर्वत्र छे जेम आकास सर्वत्र छे एम इश्वर पन सर्वत्र छे बिजी बाजु वैश्णव आचार्यों माने छे जीव ने इश्वर एक नथी जीव इश्वर नो अंस चे, अंसी थी अंस जुदो पड़े तो पन अंसी नो नास थतो न थी पूरा समुद्र माथी एक बिंदु पाणी काडो तो तेथि काई समुद्र नो नास थतो न थी आपने बदा राजाना दिकरा छिए अने माया आपनी दासी छे दासी ने बच्चाने रमारवाने राखी छे पजववाने माटे नहीं जो पजवेतो सेठ दासी ने रजा आपे जैनी बुद्धी अती सुक्षमा छे तेने वेदांत नो विवर्त वाद गम से जैनी बुद्धी लागणी प्रदांचे तेने वैश्णव आचार्योंनो सिद्धांत गम से खरे खर्तो आप्बन्ने सिद्धांतो दिव्य छे गम्मे ते मानो पन आत्मा नित्य छे मुक्त छे एने मुक्त थवापणू नथी आत्मा नित्य मुक्त छे जीवने इश्वर रुप मानो के तेनो अंस मानो तो पन आत्मा मुक्त छे मुक्त तो मन न थवाणू छे आत्मा तो मुक्त जीचे चुख दुख मन न थाये छे पन तेनो आरोप आत्मा उपर करवामा आवे छे जेनु मन मरे छे, मनने कोईपण रिते मारवू छे, मनने संसारना विशयो माथी पाचु आणवा, तेने क्रिष्ण लिलामा मुखी दो, ने स्री क्रिष्ण लिलानु चिंतन करो, मनने प्रती कुड़तामा थी अटावो, अनु कुड़तामा जोड़ो, आ मनने अनु कुड़तामा जोड़सो, एथी वहिराग्य वदसे, आने मन क्रिष्ण प्रेममा मग्न बनसे, संसार ना विशयोंनु विश्मरण थाए, संसार नो सबंद छूटे, त्यारे जे खरो आनंद प्रगट थाए, अने त्यारे जे ब्रह्म सबंद थाए जे, जो संसार ना विशयो मा खरो आनंद होए तो मनुष्यने निंद्रा माटे इच्छा थायज नहीं माटे संसार ने छोडवानों नथी पाणं संसार ने मन माथी बार काटवानों छे संसार मा रही संसार थी अलग थेजवानों छे बागवतनी आ कथा संसार ने भूलावे चे परिक्षित राजा पाँच पाँच दिवस्थी एक आसने बेठो चे अन तोशू पाण येने जड़नों पन त्याग करी दिदो चे तोपन भूख तरस येने जरापन त्रासापता न थी कारण स्रीहरी कथारूपी अम्रुतनुए पान करी रयोचे कथामा राजाली आवितनमयता चे आवितनमयता होई तोज मोक्षनों अधिकारी थाएचे कथामा आवितनमयता जो ये क्रिष्ण कथामा अनायासे संसार भूलाएचे क्रिष्ण कथानों एवो महिमाचे क्रिष्ण लिलानों एवो महिमाचे, संसारनु शंपुर्ण विश्मरण अने परमात्मनु शतत श्मारण एज मुक्ती छे, कथा तमने तमारा दोशोनु भान करावे छे, कथा साम्बड अपची मनुष्य रडे, तो मांजो केणे कथा साम्बडी, हाई, मारू जिवन वियार्थ कयों? गयों? एम कयी, एनु रोमे रोम रडी पडे तो मांजो के में कथा साम्बडी साची, क्रिष्ण कथामा सर्व रसोनों सम्नु आईजे, तेथि आ क्रिष्ण कथा बाडक ने पणान दापे छे, औने सन्यासी ने पणान दापे छे, स्रीक्रिष्ण बाड़क साथे बाड़क युवान साथे युवान छे स्रीक्रिष्ण ग्णानी साथे ग्णानी और योगी साथे योगी छे स्रीक्रिष्ण बोगी छे पन रोगी न थी बोगी होगा छताए तेवो योगी छे एक आज सकंध मा वर्ण न आवे छे कि श्री क्रिष्ण सवाशो वर्ष स्वधांपदार्या त्यारे पन तेमना माथान एक वार दोलो नुठयो तो एक दात सर्खोपन पड़ियो नहतो विचार करो 125 वर्ष ना थ्या त्या शुदी वाड दोरो न थयो दात सर्खोपन नहतो आ कथा मा आश्य रस्चे, वीर रस्चे, स्रिंगार रस्चे, करुणा रस्चे, भयानक रस्पन छे नाव रसो आमा भर्या पड़्या चे, कारण स्रिक्रिष्ण पोतेज रस्च रूप चे, दस्मो रस्च कनईव आपे चे, प्रेम रस्च अने क्रिष्ण कथा मा एद छलो छल भरेलो चे बाड लिलामा हास्य रस्चे, रास लिलामा करून रस्चे, तेमज स्रिंगार रस्चे, चानूर, मुष्टी, कंस वगेरेने मारे चे त्यारे वीर रस्पन जणके चे, एटला माटे आ कथा सर्वन गमे चे क्रिष्ण कथा मा जेने प्रेम रस्चनों स्वाद चाचो, एने जगतना अन्य स्वाद फिका लागे चे परंतु ए रस्चनों स्वाद मानवो सहलो न थी ए रस्चनों स्वाद तो का संकर जाने, का सुकदेव जी जाने ए रस्चने जाने छे, शुकदेव जुबि ए रस्चने जाने छे, शुकदेव जुबि काई कजारे छे, जैलो नर सैयो हूँ काई कजारे छे, जैलो नर सैयो हूँ आखवारी उगले त्या सिताराम देख्यों गन्यमायों देवन तुपाए निले गन्यमायों देवन तुपाए निले ए रस्चनों स्वाध का संकर जाने का शुकदेव जाने मेरा भाई तो कहे छे के श्रीकृष्ण ए साकर शेरडीनो रस्चे बाती बीजा बदारसों तो कडवों लीमडों छे जगेतना बदारस कडवास्ती बरेला छे, कोई रस्मा मिठास नथी अपी मदूर रस्च आप प्रेम रस्च छे, प्रेम विना प्रभूनों शाक्षाक कार थतो नथी प्रेम रस्मा वास्ना नहीं, विश्यमता नहीं, स्वार्थ नहीं, हुँ अने तु नहीं गोपी कहे छे, कि हुँ कृष्ण न गोत्वा गई, सोध्वा गई, तो हुँ खूद ज स्री कृष्ण बनी गई स्री कृष्ण पासे, हुँ पनू रहतो न थी कृष्ण प्रेम मा पागल वनू, एज मानवी नू लक्षे होगू जो ये ते माटे प्रभुनिक रुपा मा गवानी, कृष्ण मारदे तरबोड वने, त्यारेज ब्रह्म सबंद थाए, औने जीव सब्द रूप थाए ब्रह्म सबंद सतत ठकी रहे, तो माया फरिथी सबंद बाधे नहीं फरिथी माया साथे सबंद थाए नहीं, तो सात दीवसमा मुक्ती मलेचे ब्रह्म चिन्तन करता, मृत्यु पामे, तेने सात दीवसमा मुक्ती मलेचे ते लक्षे माराखी आ कथा कही चे दसम्सकंद एभगवान स्रिक्रिष्णनू रदय चे परमात्मा रसर स्वरूप छे, अने तेथी जीवपन रसरूप छे स्रिक्रिष्ण ए अती दिव्यरस छे जीवोना जाचार भेद बताव्या छे एक पामर बिजु विशय, त्रिजु मुमुक्षु अने चोथु मुक्त अधर्मथी दन कमाई अनिकिथी भोगवे एक पामर जीवचे अधर्मथी कमाई इंद्रिय सुख भोगवे ते विशय जीवचे संसार बंदन माथी छुटी छुटवानी इचा राखनार ते मुमुक्षु जीवचे कनक अने कान्ता रूप मायाना बंदन माथी छुटेला प्रभुमा तनमाई थेला जीव ते मुक्त जीवचे राजस तमस सात्विक एवी कोईपन प्रकृती नो जीव होई तो तेने पन कृष्ण कथामा आनन दावेचे तेथी महाप्रभुजी ए दसम्सकंदना त्रण विभाग कर्या छे, राजस्प्रक्रण, तामस्प्रक्रण और सात्विक्रक्रण, स्रिक्रिष्ण महान योगी छे, तेथी शुक्रेव जी जेवा योगी ने तेनी कथामा बउँ आनंद आवे छे, प्रभुए ग्रहस्थास् आदर्षनों समन्वाई आ जगतने बतावों छे, श्रिक्रिष्ण सन्यासियोनी पुजामा अग्रस्थाने बिराजे छे, ने श्रिक्रिष्णने सोडहजा रानियों छे, पन कोईना माये ते आशक्तन छे, शाधारन रिते साहित्य सास्त्रमा नाव रस्मान्या छे, हास्य, वीर, करुण, बिबिच्च, वगेरे, श्रिक्रिष्णनों हास्य विनोद अद्वितिय छे, पन स्रिंगार, पन अद्वितिय छे, श्रिक्रिष्णना वीर रस्मुवर्णन महाभारत मा ठेक ठेकानेच, श्रिक्रिष्ण प्रेम श्वरुप होवा थी, ते परिपुर्ण मा आधूर्य थी बरेलाचे। तेथी दिरे दिरे लवकिक आशक्ति नोविनास थायेचे, अने श्री क्रिष्ण माँ आशक्ति रुप भक्ति प्राप्त थता आ जीवन सफड थायेचे। आविक्रिष्ण निलाने महापूरुषो निरोध निला कहेचे। कारण के तेथी मननो निरोध थाये, एकले मुक्ति सुलब बनेचे। मननो निरोध इस्च्वर माज थाई शके। संसार ना जड़ पदार्थोमा मन एक रुप थसे नई, कारणा मन पूर्ण चेतन नथी, तेम पूर्ण जड़ पन नथी, मन अर्ध चेतन छे औने अर्ध जड़ छे। सुकदेव जी महायोगी छे, ध्यान मा तो लंगोटी क्यारे छुटी गई, एनु पन एमने भान रहियू नथी। एवा महायोगी सुकदेव जी आ कृष्ण कथामा पागल बनेचे। के मने पिता ने कैई दिदू, के तमे पिता नहीं, वहुं पुत्र नहीं, आम बद्धू छोड़ी। पन एमने स्री कृष्ण कथा छोड़ी नथी। एवा आ परिग्रही ने पन परिग्रह करावे एवी दिव्या कृष्ण कथा छे। वेदा कहे छे के मनने निर्विषई बनावो, मनने आपने विषई बनायों छे। आ विषई मन जारे निर्विषई बने, जारे कृष्ण ना विषई नो रष्ट प्राप्त करे त्यारे जेन मजा आवे छे। तो कृष्ण ना नामनू करिये। व्यसन थी व्यादी वदे, आडस वदे अपार, जो व्यसन करिये श्री कृष्ण ना नामनू तो उत्री जाए बेडो पार। इतला माटे कि दू छे। व्यसन कोई करशो होना मेरे बाई। व्यसन माँ पैसानो व्यय थाई। व्यसन माँ सरीर बगड़ी जाई। व्यसन कोई करशो होना मेरे बाई। उचिता मातो दाल गड़ी गया, मोडा मचादा थाई। व्यसन माई तारा मोडा मचादा थाई। काई कने तो कैंसर थाई गया, काई कने तो कैंसर थाई गया। व्यसन माँ सरीर बगड़ी जाई। व्यसन में कोई करशो होना मेरे बाई। बिड़ी मसाला थेर छे जाजू, ते भी करत थाई जाई। व्यसन माई मारा थे वी करत थाई जाई। फेफशाए ना बगड़ी गयाने। श्वासन रोगो थाई। व्यसन कोई करशो ना मेरे बाई। व्यसन कोई करशो ना मेरे बाई। विजा बदागुसन मानस ने मारना थे। जारे हरिनामनु व्यसन मानस ने कारना थे। बेचनी बिळी बेकराम गुठकामी पड़ी की इहडला गोडन दाजनी बातली मानस ने मारने चेक्केवा मारने। दारु बेतो ताटवाळो ने घरमा जगडा थाय। लीवर मा तो लाय लागी गई लीवर मा तो लाय लागी गई आपर होची थाय। त सिस प्रूबन होडना मेरे बाल। यत ले जाग ना व्यसन से अच-भड़ भ। लेचनी परामा ठामा गी जाए। क्था मनने व्यसनी बढ़ी थे बद्दी सरी कृिस्ट्तन आराम म होंते जाए। टुदव पार फोड़ जाए। केट केट जातना व्यशन बताव्या चुछ युगार नूतो व्यशन देवू तंदो तूझे नई माई भी जो तंदो शूझे नई करतागी ना वेचाई गयाने करतागी ना वेचाई गयाने जिन्दगी बगने जाई यसन कोई करशो ना मेरे भाई यसन कोई करशो ना मेरे भाई यसन करो तो त्री क्रिश्न ना वेचाई बेडो पाड़ भाई जाई भाई मारा बेडो पार खई जाई दाश प्रमिन तो पाय लागे छे दाश भक्त तो पाय लागे छे जीवन शुदरी जाई गयाने ब्रशन कोई करशो ना मेरे भाई ब्रशन थी पैसानो यज़ाई भ्रशन थी शरीर बंदी जाई ब्रशन कोई करशो ना मेरे भाई ब्रशन कोई करशो ना मेरे भाई पान बिडी तमाकू लारू पिने लोग कलंकीत थैना भरशो बागों तहे छे मानव जीवन स्रेट मली तो खुब श्यनमानित थै भरशो आवा कोईने पड़ियोसन छोडवा माते अमारी पासे एएसी बिरपन करिये चिये अन दवापन राखिये चिये गमेव व्यसन माथी मुक्ति अपावे चे वेदान्त कहे छे मनने निर्य व्यसनी बनावो व्यसनी बनावू ज होए तो स्रेक्रिष्णना नामनू व्यसन आपो पणा अगरू छे तेथी व्यसन वो कहे छे कि मनने प्रतिकूड विशयो माथी अटावी अनुकूड विशयो माझो लिदो वेदान्त कहे छे आत्माने बंदन न थी तो मुक्ति क्या थी होए वैसन वो कहे छे भगवत सेवामा अमने एवो तो आनंद आवे छे एवो तो आनंद आवे छे मुक्ति मडवा आवे तो पण अमारे जोईती नथी योग्यो आँख बंद करी समाधी मा बेशे त्या सुधी मन स्थिर रहे छे पण योग माथी उठ्या पछी आँख उगाडे छे एतले मन पाचु चंचल थाये छे विश्वामित्रे आँखो बंद करी साइठ हजार वर्ष समाधी करी पण आँख उगाडे पछी मेन कामा फसाया अरे आँख उगाडे होई अने समाधी लागी जाए एसाची समाधी छे आखकान उगाणा नहोए अने समाधी लाज़ी जोई है इनुनाम सहज समाधी बतायों चे समाधी ना बे प्रकारों बताव्या चे एक जड़ समाधी अने बिजी चेतन समाधी जड़ समाधी मां अठियो अठयोगियो मन उपर बडात कार करी तेने पकड़ीने जबर जस्ती थी वसकरेचे, पन मन उपर बड़ात क्यार करवा करता हैं, तेने प्रेम थी समझावीने वसकरूँ वधारे सारूँचे, अठ योगीने पन बगती योगनों साथ नमणे तो नकामू कयोँचे, मनने कोई सक्ता नथी, मन आत्मानी सक्ता थी का करेचे, आत्मा तेने हुकम न करे, त्या सुधी मन कोई काम करतू नथी, मनने सास्त्रमा नपूशक कयोँचे, एवा मनने योगियो बड़ात कार्थी पकड़ी ब्रह्मरंद्रमा स्थापेचे, ते वक्ते तेमनु शरिर जड थायेचे, जड समाधी मां शरिर नुभान रे कान बंदकरी ने बेश्ति नथी, गोपी आँख कान उगाडा राखी, स्री क्रिष्ण मा तनमाई बने छे, गोपी आँख मा स्री क्रिष्ण ने, कान मा स्री क्रिष्ण ने राखे छे, आ गोपियो ने उगाडी आँख समाधी लागे छे, तेमने द्रश्टी ज्या ज्या ज तेमने स्रीक्रिष्णना दर्शन थाए छे, शमाधी आवी सहज होवी जोई, तेथी उदव जी जारे उदव जी ये तेमने कईूं के तमें निर्गुन निराकार ब्रह्मनु आराधन करो, त्यारे गोपियों कहे छे के अमने तो उगाडी आखे सर्वत्र साकार ब्रह्म स्री क्रिष्णना दर्शन थाए छे, तो आ साकार ब्रह्मने छोड़ी तारा निर्विकार निराकार नीराकार नी इश्वर्वनी चिन्ता सुकाम में करिये, जेने उगाडी आखे नदे खातू होई, एवाद चाड़ा करे, बले करे कोई वादो न थी, गोपियों ग्रहस्थी ओ चता परामहंस चे, महा परमहंस चे, छे ग्रहस्थास्रमी पन चता महा परमहंस चे, उतम्मा, उतम्म परमहंस ए व्रज भक्तो चे, जे सर्वती अलिप्त थाई, स्रिक्रिष्ण प्रेममा तनमय चे, स्रिक्रिष्ण पन महान ग्रहस्थ चे, ते महान सन्यासी पन चे, गरमा रहिने के सन्यासी जेवु पवित्र जीवन राखवानू स्री कृष्ण बतावेचे। अने बन्यने मदद करेचे। यदु वन्सनों विनास थयो, सोनानी द्वारकानों पण विनास थयो, पण स्री कृष्ण नी श्यांती अचर रही छे। परिक्षित राजा, परिक्षित राजा ने शुकदेव जी कहेचे, कि आपनी पासे कथा सांबल्या पछी, मने बूख लागती नथी, तरस लागती नथी। आज परिक्षित राजा शुकदेव जी ने कही रयाचे, आपनी पासे थी आद्विय बाग्वत सांबल्या पछी, मारा भूख तरस भूलाई गयाचे, दन्य चे ए स्रोताने, अने दन्य चे वक्ताने, आवा स्रोताने वक्ता दूरलब चे। शुकदेव जी कहेचे, ये राजा, क्रिष्ण कथा, गंगानू महत्व भागी रथी गंगाजी करता पन वधारेचे। भागी रथी गंगामा स्नान करवाथी, मननों मेल धुवातो नथी, पना क्रिष्ण कथा ये मनना मेलन दूर करेचे। वड़ी श्री क्रिष्ण कथा, आग गंगा जया इच्छो त्या प्रगट थाएचे। भागी रथी गंगामे त्या प्रगट थाई सकती नथी। महात्मा ओ तो त्या सुधी कहेचे, नवमा स्कंद सुधी नी कथा, शुकदेव जी ये करीचे। त्यार पचिनिया दशमा सकंद नी कथा, तो स्री क्रिष्णे स्वयम करीचे। शुकदेवे राधा क्रिष्णनी प्रार्थना करीचे, क्या आप रधैमा बिराधी, हवे तमारी कथा तमेज करो। ज्ञानी पुरूषो मरणने टाणवानों प्रहत्न करता नथी, मरणने सुधारवानों प्रहत्न करेचे। मरणने सुधारे क्रिष्ण कथा, क्रिष्ण नाम, स्री क्रिष्ण भगती। अनि जेनु मरण सुधे, येने फरित्री जनम लेवो पड़तो नथी। मरण बगाणनार मात्र बे चीज छे एक वेर अने बिजु वास्तना, माटे वेर अने वास्तना थी दूर रहो, नहीं तो मरण बगण से, वेर ने वंदन करो, तो जीवन सुधरे, स्रिक्रिष्ण लिला निरोध लिला कहे छे, मन ना निरोध वगर शांती मणती न थी, माटे स्रिक्रिष्ण ने रदै मा राखो, अथ्वा स्रिक्रिष्ण ना रदै मा रहो, तोज तमारा मननो निरोध थसे, अने निरोध एज मुक्तीच, अने एकला माटेज किदूँच? मननो मोरलियो, रटे तारू नाम, मारी जूपडिये, आवो पनश्याम। मननो मोरलियो, रटे तारू नाम, मारी जूपडिये, आवो पनश्याम। एक वार आवी पूरो, रटे तारू नाम, मारी जूपडिये, आवो पनश्याम। एक वार आवी पूरो, रटे तारू नाम, मारी जूपडिये, आवो पनश्याम। शूरज पूगेने मारी उगतीरे आश्यां। संध्या जडेने हूं तो बनूरे निरासा। रात भी वज नहीं, तुझे भी जूपा। मारी जूपडिये, आवो पनश्याम। मन्नों मोरलियो, रटे तारू नाम। मारी जूपडिये, आवो पनश्याम। आंखडिये रे मने, ओच्णू देखाईचे। दर्शन वीनारे मारूं, दिलडू दुभाईचे। नैने आवोतो वाला, जशे मारा प्राई। मारी जूपडिये, आवो पनश्याम। मन्नों मोरलियो, रटे तारू नाम। मारी जूपडिये, आवो पनश्याम। मारी जूपडिये, आवो पनश्याम। मारी जूपडिये, आवो पनश्याम। श्रिक्रिष्ण लिलाने निरोध लिला करेचे। मनना निरोधो अगर सांती नती, माटे मनने रदैमा राखो। अथ्वा रदै, श्रिक्रिष्ण ना रदैमा तमे रहो। तोज मननो निरोध थसे। मनमा सतत श्रिक्रिष्ण नाम श्मर्ण राखो जूए। निरोध एज मुक्ती छे धर्ती उपरदैत्यनों त्राश वद्यों त्यारे धर्ती ब्रह्माजी ने शर्णे गई छे ब्रह्माजी देवी ब्रह्मलुक मा नारायन पासे आव्या छे नाथ कृपा करो अवतार धारन करो ब्रह्माजी ये भगवान ने आश्वास नापियों के थोड़ा समय पछे वशुदेव देवकी ना घर प्रगट थेश आबाजु वशुदेव मथूरामा लगन करवा आव्या छे वशुदेव देवकीनू लगन थेउँ छे कंस जाते वर वदूनो रथ हांके छे अने ये वत्ते आकाश्वानी थाई है कंस साबल आदेवकीनू आठमू पुत्र तने मार छे आकाश्वानी साबली कंस तेने हणवा तरत देवकीनो चोटलो पकड़ो छे अने तलवारलाई देवकीन हणवा तयार थेवो छे त्यारे वसुदेव कंस ने समझावे छे आ देव कीठी तो तारू मरन नथी न। कंस कहिना वसुदेव कहे तो एनने सासारू मारे छे वड़ी ये पाझी तारी बेन छे तारू वेर तो एनना बारको साथे छे जा तने उशोगिंदपुर्व कंउचु विश्वास आपूचु के ने पेटिर जेतला बाड़को जनम से ते उतने आपीस कंस विचारियों कि आयोजना सारी छे अने पाचुश्तरी अत्याना पापमा थी पन बची जाओं छो वशुदेव देव की गेर आव्या छे प्रथम बाड़क थयो छे वशुदेवे आवी ते बाड़क कंस राजानी आगड धर्यों छे निर्दोस नानू बाड़क जोता कंस नू रदय पिगडियों छे आ बाड़कने मारवा थी मनेला बन थी मारू तो आठमा थी मरण छे आतो जी पहलो ज बाड़क छे नाना आ बाड़कने उन नहीं मारू आम विचारी ने कहे छे कि सात बाड़कोंने तमारा घेर राख जो मात्र आठमों मने आप जो वशुदेव बाड़कोंने लई अने घेर आव्या छे नारद जी ये विचार करेो क्या कंस मामो सुधरी जसे तो पापनो गंज क्या थी थसे कंस वशुदेव के ने बहुत्रास आपे तो भगवाननों प्रागट्य जल्दी था पुन्य साडी दुखी थाए तो भगवान अधिराबनी ने दोडी आवे जल्दी आवे एतला माते कंस नो त्राश वद्वो जोई अने ते पुन्य साडी पर भगवाननी कृपा थवी जोई इश्वर कोई ने मारता न थी मनुष्य ने येनू पाप मारे चे बेवस्तुनी हम्मेशा बीक राख जो एक पापनी और बिजु इश्वर ने हने एकला माते कोई साखी मा किदू छे दो बातन को भूल मत जो चाहत कल्यान नारायन एक मोत को दूजे श्री भगवा आम बतावियों चे पापनी और इश्वर नी या बेवस्तुनी बीकर राख जो नारत जी कंस पासे हाव्या चे नारत जी एक कंस ने कहिए कंस तुबव बोडो चे ते वसुदे उना बाड़क ने छोड़ी दिदो ते ठीक नथी करिए गमे के आठमो थाई सके चे आठमाने पेलो गण तो आबाड़क आठमो थाशे कंस पूछे चे तो आबधा बाड़कोन मारी नाखो नारत जी विचारिवरे रे बापरे जो हुँ समती आपिस तो मने पड़ थोड़ू ब्रह्मात्यानू पाप लाज़े बिजाने पाप माँ प्रेरणा करे एपन पाप्त छे नारत जी काईँ मुँ तो तने साहुधान करवा आवयोचू तने योग्य लागे तेम कर नारायन नारायन करता नारत दाप्रमाने कंस ने उसकेरी हने त्यांथी विदाय थयाचे तेपछी कंस वसुदेवन देवकी जीने केदमा राखे चे कारा ग्रहमा पूर्याचे विना अपराधे वसुदेव देवकीने बेडियो पली चे छता तेमने मनमा समाधान चे के प्रभूने ठीक लाग्यू तेम कर्यो भग्व स्मरण करवा माटे एकांत मळियो अति दुख मां प्रभूनी कृपाज समझ विदुई आदे अति दुख मां आपने भगवानी कृपाज भूली जयिये चे माटे अति दुख पण कृष्न कृपाजी जावे चे प्रभु कृपाथी जावे छे, दुखमा प्रमात्मा वधू यादावे छे, कंस ए अभिमान छे, अभिमान सर्व जीवने, जीव मात्रने केद मा राखे छे, बधा जीव आ संसार रुपी कारा ग्रह मा पूरा है ला छे, बंदा है ला छे, आपने बधा पन केद मा छे, जिते बिलकुल स्वतंत्र न थी संसार ए जे काराग्रह चे आपने बधाने बंदन चे वसुदेव देव की काराग्रह मा पन जागे चे पन आपने एक एवा मुर्ख चीए के आपने बधा आ काराग्रह मा जागिये चीए जे जागे चे तेने मडे चे आने जे उंगे चे ते खोवे छे माटे जागे जो वयम राष्ट्रे जागरुयां पुरो ही ताह कीटुचे जागे जो आ संसारूपी सागर जागुआ माटे मड़यो choices , उंगुआ माटे नथी मड़यो बगवान माटे जागे तेने बगवान मडे प्रज्णया पुराण मा गुरुजी देवे द्रश्टांत आपिऊंचे के एक रूशी ने साथ सिश्यो हवे रूशी नी उमर थेई बहुत गई थोड़ी रही रूशी ये विचारियो कि आमारी पासे अनंत सिध्यो छे एसी द्यो लही जाइने हुँ शूक करी चे माटे मारा कोई लायक सिश्य ने आपतो जाओ बदा सिश्य ने बोलाव्या अने कीदू छे मने जेकाई सिध्यो परमात्मानिक रुपाथी मडी छे एसी द्यो तमने आपतो आमागू छे अने एकला माटे रात्री ना त्रिजा प्रहोरे हुँ तमने एक एक ने बोलाविश तमे बदा आओ जो बदा के बले बदा सिश्यो शुई गया छे आब आजू रुशी जागे छे त्रिजा प्रहरे रुशी ए पहला नंबर ना सिश्याने बोलाविश बेटा राम अही आओ राम आवियो छे प्रणाम करी बेसा गयो छे एने ए रुशी ए गुरु ए पहली सिद्धिया पी छे पच्छ बिजा ने बोलाविश बिजो आरसु तो सूतो तो राम ने लागियो ले आ शूतो छे तो हूज जाओ राम चुपचा पावी प्रणाम करीब बेशी गयो बिजी सिधी आपी त्रिजा ने बोलावयो, त्रिजों पन सुतो तो राम ने बहृए कि और को चले हूज जाओ। खाय चे ने उंगे चे, दुखी मात्र हूँचू, जागूँचू ने रोऊँचू, पन रुधन पन मने वालू लागे चे, बत्तो कबिर नी प्यठे जागे चे ने रुवे चे, अने तेमा जा आनंद मारे चे, आवी रिते देवकिना, कंसे छब आडकोनो नास करयो चे, मायानो आस्रे कर्यावगर भगवान अवतार धारं करिशक्ता नथी, सुद्ध ब्रह्मन अवतार थैशक्तो नथी, इश्वर सुद्ध स्वरूपे आवे तो जेने जेने तेना दर्शन थाए तेने मुक्ती मड़ी जाएचे निवारन ब्रह्म शाक्षातकार थाए तेने जे मुक्ती मड़ेचे माया वरन युक्त ब्रह्मना दर्शन थाए तेने मुक्ती मड़ी नथी योग माया आवया चे, योग माया देवकिना सात्मा गर्भने रोहिनी ना उदर मा स्थपावे चे रोहिनी सगर्भा थया चे अने दाउजी महराज प्रगट थया चे भादर्वाशूद बिजना रोज बढदेव ए शब्द ब्रह्मनू स्वरुप चे सब्द प्रम पहला आवे और पचिप परब्रम आवे स्रीकृष्ण आवे आम दाउजी माहराज पहला प्रगट थएा छे बोलिये दाउजी माहराज की जiction जे बिजान यस आपे पोते ले नहीं ते यसोदा सर्वन राजी करताँ अपयस तमारा माथे राखो तो ठाकोर जी खूब प्रशन थसे पना जीव एवो दूस्ट चे के पोताना माथे यस राखे छे अने अपयस बिजाने माथे राखे छे नंद जीनू बताविए जे शर्वने आनंद आपे ते नंद वानी विचारव वर्तन सदाचा आर्थी जे शर्वने आनंद आपे छे तेने त्या भगवान आवे छे नंद माबाये आज सुधी शर्वने आनंद आपे छे अने जे शर्वने आनंद आपे छे तेने त्या परमानंद आवे छे बदा गोवालों शांडिले रूशी पास्यावी कहे माराज कहिक करो जेथी नंद जीना गरे छोकरा थाए। एका दसी करिये तो वाई कुठ पामिये। बदा एका दसी नुँ व्रत करें चे, एका दसी नुँ व्रत महार चे। एका दसी ना दिवसे 500 पारी खवाये नी, दिवसे सुवाये नी, फड़ा आर पण थोडो जु करवालो। फड़ा आर नी पण ना पाली छे। गणों फड़ा हार करवानों ना पाली छे। एका दसी जो साती रित ठाये तो अनेक प्रकार्नी बिमारियों मतारेचे। माटें। बव अधभूत आ पावन गितने आगडवदारी आने पछी आगड़ जईये। धन्य एका दसी एका दसी करिये तो वैं कुछ पामी। मारे एका दसी नु व्रत करवूंचे। मारे ध्यान गणी नु धरवूंचे। मारे वैं कुछ गईने खरवूंचे। धन्य एका दसी एका दसी करिये तो वैं कुछ पामी। मारे एका दसी नु व्रत सारूंचे। एका दसी करिये तो वैं कुछ पामी। एका दसी करिये तो वैं कुछ पामी। एका दसी ना दिव से पान्सो पारी खवाए नि, दिव से सुवाए नि, फड़ा आरपन थोड़ों करवान। बारसे सुँ जम्मवानु कर्शुँ, येनो विचार एका दसी कर्शों तो एका दसी नो भंग थसे। एका दसी ने दिव से खूब भगवत्स्मरण करो। एका दसी माने, दस इंद्रियो और अग्यार मुमन ए प्रभुश्मरण मा परोविराखो। बार द्रसुद, अग्यारस्थी गोकुर ना बधा मान्सों निर्जडा एका दसी वगेरे वरतों नी तपस्तर्या करेचे। अने तेथी तेपची भगवान गोकुर मा आवेचे। आखुगाम वरत्त करेचे। अरे नाना बाड कोपन वरत करे चे, प्रत्य एक नेव लागे चे, क्यों तो नंद बाबा माटे तप करू छे। आ बाजु देवकीने आठमों गर बर रयो चे, कंसे सेवकों ने कईूं सावधान रे जो। आठमों बाड कजमारो कार चे, माटे जागरूत रे जो। सेव कोही कंयूं, अमें उगताज न थी, खड़ो पयरो भरीये चे, बाड़ थसे, ये तरत्यज खबर आप चोंँ, देवकी नागर बमा एकला नारायन 자े नींए देवो प्रार्चना करे चे, ये प्रभू, आप शत्य रूप छो, आप तरिकाला बादित छो। अमने आपेल उवर्दान आप सत्के करवा पधारों छो, आपनो जय हो, जय हो, देवकीने आश्वासना आपने हो, जीवने इस्वर विनाजारे चेन पड़तू नथी, जीव तर फड़े छे, अती आतुर बने छे, क्यारेज भगवाननों अवतार थाये छे, चंद्र रोहिनी नक्षत्र मा आव्याओ छे, दिशाओ स्वच थाय गई छे, आकास्त निर्मण थायू छे, नदियो ना पाणी निर्मण थाया छे, वनरायो मा पक्षियो औने बम्राओ किलोल करवा लाग्या छे, शितर सुगंदी तथा पवित्र वायू आवा लाग्यों छ परम पवित्र समय प्राप्त थायो, श्रावन मास क्रिष्न पक्षनी, अस्टमी रात्रिये, मध्य रात्रिये, देवकी वसुदेव समक्ष, चतुर भंग्ज भगवान प्रगण खया छे, वोधिये भगवान स्रिक्रिष्न की जै, भगवाने श्री हस्तमा, शंख, चक्र, गदा, पद्मधारन करिया छे, मारा चरण नों अस्रवे जे कर्षे, तेना धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष, ए चारे पुरुशार्थों ने हुँँ शिद्ध करिया पीश, ए बतावा माटे आच्या चतुर भुज श्रुप छे, परमात्मा, विशेष्मा बोध आपे छे, के म मारा बक्तो नों, हुँँ चारे कोर्थी रक्षन करूँ छे, माटे है बत्तो, तमे निश्चिन्त रहे जो, अती दिन बनी वाशुदेव देव की ये इश्वर नों आराधन करियों छे, पचि चतुर भुज श्रुप अद्रश्य थयूं छे, अने बे हाथ वाड़ा बाढ करिष्ण लाल की जे, कनयालाल, बाढ कनयालाल प्रगट थया चे, बाढ कनयालाल की जे, वाशुदेव सुद्ध सत्व गुण नों स्वरुप छे, सुद्ध विशुद्ध चित्त, एज वाशुदेव छे, देव की ये निश्काम बुद्धी छे, अने ए बेनू मिलन था, पण जवू के काराग्रहना सर्व दर्वाजा बंद छे, परंतु या बालकृष्णने माथे मुक्या, त्या सर्व बंदन फटो फट तुटी गया छे, दर्वाजा खुली गया छे, आज़ पगनी बेडियो तुटी गयी छे, मस्तक मा बुद्धी छे, बुद्धी मा इस्वर अनु बहु थाए, त्यारे संसालनु बंदन छुटे छे, भगवान ने माथे राखे, येना मोक्षना दर्वाजा तमाम ना खुली जाए, तो आतो काराग्रहना दर्वाजा खुली जाए, येमा सुँ आस्चरे छे, जेने माथे भगवान होए, तेना मार्गमा वीगन आखे छे, येम जे जे स्रीक्रिष्णा ने बुद्धी रुपी माधामा पदरावेच, तेना सर्वबंदनों तुटी जाएच, तेना संसार काराग्रहना दर्वाजाना तारापन तुटी जाएच, वशु देव काराग्रहमाजी बार आव्याच, के दावजी दोडता आव जबने मडवा आधिरी बर दीराई बनीच, यमना मा जड उँचे चडवा मांद्याच, प्रभुए टोपली माथी पग बार काजा, यमना जीने चरंश्पर्ष करी, कमणनी भेट अरपन करीच, आम प्रथम दर्षन औने प्रथम मिलन्नों आनंद यमना जीने आप्योँ छ दीरे दीरे जड उत्री गयूं वसुदेव काडाग्रह, वसुदेव गोकुड मावया, योग मायाना आवरण थी, गोकुड मा सर्व लोको सुता चे, वासुदेवे स्त्रिक्रिष्ण नने यसोधा पासे मुकी दिदा औने योग मायाने लईने पाचा फर्या चे, वसुद योग मायाने तोप्ला मा लई औने काराग्रह मा आवया चे, ब्रह्म सबंध थया पची, वसुदेवनी बेढियो तुटी गये ली, पड मायाना सबंध थी, फरिपाच्चु बंधन आवयो चे, वसुदेव गोकुड थी, मायाने लईने माथे आवया, एटले परवाज फरिप्पा चा बंद थया भगवान नी आग्न्याथी वसुदेवे बंदन श्विकारियू छे योग माया रडवा लागी कंस ने खबर पापको आमावी कंस दोडतो आवयो क्या छे मारोकाड लावो अही लावो कंस योग माया ना बेपग पकड़ी अने ज्या उप उपर पचारवा जाए छे मारवा माटे माया कोईना काशमा आवी छे कंस ना आवर आवे आदी माया या कंस ना राडवत आव पर लाट मारी तेने वसुदेव देवकिने कईूँँचे मारा अफ्राधनिक शमा करो। आ बाजु बाड करिष्ण ज्यारे नंद जीना घरमा आव्याचे। त्यारे ते वक्ते नंद बाबा सुतेला चे। एवामा नंद बाबाने श्वपन देखाये चे। श्वपनमा जुएचे तो मोट आवोता रुशियो आजांगने आव्याचे। यसो दाजी ये स्रिंगार करोचे अने यसो दाजीनी गोधमा सुन्दर बाडक चे। शीवजी पोते बाडकनुँदर्शन करवाव्याचे। नंद बाबा प्रातह काड़े जागेचे। मनमा आनेक प्रकारना विचारो करता क गोशाणा मा जायेचे नंद की जाते गायो निशेवा करेचे। नंद बाबा प्रास्ना करेचे। ये नारायन मारा घेर गायो निशेवा करनार गोपाड कृष्ण गोपार कृष्ण नो जन्व थाओ। तेवक्ते बालकृष्णे लिला करी एवी लिला करीचे। पीडु जबलू पेरी, कपाड मां कस्तुरी, तुलक, तिलक करी, गूटनिये, चालता चालता, बालकृष्ण गउशाडा मां आवेशे, नंद बाबाने बाड़क नी जांखी गउशाडा मां थईचे, त्यारे नंद जीने लागियू, कि जे बाड़क में श्वप्न मां जोयेलो, ते जी समय, ते जक्षने नंद बाबा देहनू बान बूली जायेचे, नंद जीने याद आवतू नथी, कि हूँ सुतो छूँके जागूँचे, पहली तरब सुनंद आने यसोदानी गोदमा, बालकृष्ण नी जांखी थायेचे, ते दोड़की दोड़की गउशाडा मां भ जी ये यवना जी मां स्नान करिऊंचे, शांडीले रुषी दान करवानू कहेचे, नंद बाबाये बे लाख गायोनू दान करिऊंचे, अने एक वर्षो शुदी तपस्चे रह कर्याचे तापन, रुषी मुन्योंने प्रभूना दर्शन नथाये, ते आरे तेओ उचे गायोनी डोक के वडगी ब्रामन ब्रामनी आनंद मां नाचवाला गया छे जैकनया लालची, जैकनया लालची नंद गेरया नंद गळई, जैकनया लालची, आर्चिजियो गोड़ादियो उरदियो पालची नंद गेरया अनंदवाय के तेगनया लालची नंद गेरा नंद पया जै कनिया लालुटी जै कनिया लालुटी नंद गेरा नंद पया जै कनिया लालुटी नंद गेरा नंद पया जै कनिया लालुटी पोलिय कृष्ण कनिया लालुटी जै बाल कृष्ण भगवान की जै ये सोधान क्या पुत्र जन्मना समाचार सांबडी गोपियो कृष्ण दर्शन माठे दोडे छे जाने नवधा भक्ती आज इसोर ने मडवा चाली होए अंगे अंगने प्रभुना मिलन नी उतावण थे होए आउं लाजे छे आँखों कहे छे के भाग्यसाडी कोई न थी आज प्रभु दर्शन माठे दोड़ू छे माठे हुपन भाग्यसाडी गोपियो निवेनी माठे पुष्पों खरी जाये छे पुष्पों कहे छे तमारा माठा परेवाने अमें लायक नथी अमें तमारा चरण रज लईने कृतार्च रहिशों गोपियो बाल क्रिश्ण ने दैची अभिशेक करवा जाये छे पण लिलानू दर्शन थतां लालानू दर्शन थतां देह भान रईू नथी तेथी पोतेज पोतानो अभिशेक करवा लागी छे यह सोदा आजी तेमने कई ने कई आपे छे कहे छे के गरमा कई न रहे तुम आदो नथी पण दरेक नो आशिरवाद लेवो छे आनंद मा पागल थेली एक गोपी लालानो जैजे कार करे छे अने कहे छे मने आपू होए तो कणियो जापो यह सोदा आए तेले पासे बेसाडी लालान तेनी गोधम आपयो छे गोपी अतिसाए गोपी ने आनंद थेयो छे हजारो जन मथी विखुटो पड़ेलो जीव आजे इश्वर ने मढ़ेव छे गोपी अंदर प्रवेश मेडवी ने प्रशन थाये छे पुरुषो बार रही गया छे जे गोपी नी पेठे नंब्र बने, विनंब्र बने, सरण बने तेने इश्वर ना दरबार मा प्रवेश मढ़े छे श्त्रीय नम्र तानू, दिन तानू प्रतिक छे पुरुषे अहंकार नू प्रतिक छे अहंकारी ने इश्वर ना दरबार मा प्रवेश मढ़तो नथी आम विजारवानी अने वर्तंठी शर्वने आनंद आपे ते नंद, एवा सर्वने आनंद आपनार नंद ने गेराज परमा आनंद प्रगट थाएज़। सर्वनों आशिर्वाद मेडव सो, तो सर्वेश्वर तमारा गेर पड़ाँ आउशे। सर्वना आशिर्वाद नमले तो काई नी, पड़ कोई दुखी न थाए, एवु न करशो। सवने मानाको, सवनो सतकार करो, कोईना मनमा उद्वेग के असांती पेदा न करशो। बिजानी रित बात थी, तमारा जितमा असांती न थवादेशो। लोको वर्ष मां एकजवार नंद महत्सव करेचे, पड़ा नंद महत्सव तो रोज करवो जो ये। रोज इश्वर प्रागट्यानू भवो, और रोज येनू उद्शव करो। मंदिरमा नहीं, पड़ मनमा आसररुपी मंदिरमा उद्शव तो रदय मा थाए। इश्वर नू प्रागट्या त्यारे थाएचे, जारे मनुष्य देहमा होआ छताए, तेने देहनू भान न रहे। परमात्माने रदय प्रगट थाए, तो तरस बूलाएचे, भूख बूलाएचे, नंद महत्सव रोज करे, तेनो आखो दिवस आनंद मा जाएचे। गरिब माँ गरिब पन, नंद महत्सव करी शक्ये चे। उत्सव माँ तन मुख्य नथी, पन मन मुख्य चे। उत्सव माँ देहबान भूलाए, तो उत्सव सफट बने चे। तमारा सरीर ने मथूरा बनावो, रदय ने गोकूड बनावो, अने पच्छी नंद महत्जो थसे, पच्छी रदय गोकूड मां परमात्मा प्रगठाएचे, बोल ये बाल कृष्ण लाल कीजे, भागवत भगवान कीजे, ओम नमो